तो या डब्ल्यू डब्ल्यू का इंडिया का इवेंट खत्म हो चुका है। जॉन सीना आते शो पर रेसल करने के लिए and Cena of course gets emotional क्योंकि उनका पहला एंड कौन कहे शायद ये आखिरी मैच था इंडिया के अंदर। अब क्या कुछ हुआ शो की मेन इवेंट में उसके बारे में डिस्कस करेंगे। So hello everybody and welcome back to new video. Superstar spectacle end हो चुका है। ये एक ऐसा शो था जो कि मुझे लग रहा है इंडिया को और बहुत आगे तक ले जाने वाला है। मे बी ये जो शो है वो आगे इंडिया के अंदर एक प्रीमियम लाइव इवेंट करवाने तक का भी दम रखता है। अब मैं ऐसे क्यों कह रहा हूँ, तुम लोगों को बता दूं शो के ऊपर होता क्या है। अपने शो के ऊपर आते हुए नजर आए जॉन सीना जो कि शो के मेन इवेंट में कम्पीट करते हैं सेथ रॉलिंस के साथ में लुडविग काइजर एंड गियोवानी विंसी का। ऑफकोर्स बताया जा रहा है क्राउड बहुत अच्छा खासा था, इंडियन क्राउड ऑफकोर्स है, भारतीय क्राउड है, इंडियन क्राउड है, वो रहेगा तो एकदम कैड़ा वाला ही ना। और साथ ही में तुम लोग को भी बता दो बहुत अच्छा पॉप मिलता हुआ नजर आया चारों तरफ से। इवन तुम लोगों को एक और चीज़ ये भी बता दूं कि जो डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी है उन्होंने शो के मेन इवेंट से पहले नटालिया को दो बार रेसल करवाया। सॉरी अगर मैं नाम गलत ले गया। नटालिया देखो शो पर होता क्या, पहले एक मैच में कम्पीट करते हैं वो जोई स्टार्क्स को हराती हैं, फिर दूसरे मैच में फिर से कम्पीट करते हैं क्योंकि बेकी लिंच नहीं आई थी वरना बेकी लिंच जोई स्टार्क्स का मैच होना था, फिर फिर से मैच में कम्पीट करती है और इस बार रिया रिप्ले उन्हें हराती हैं। सो कुडोस टू हमारी क्या कहते हैं नटालिया कि उन्होंने भैया इंडिया के लिए आके इतना ज़्यादा किया। लेकिन बात शो के मेन इवेंट की मैं कर रहा था, अचानक से पता नहीं वो कहाँ से आ गया। तो हाँ देखो शो के मेन इवेंट के अंदर सेथ रॉलिंस ने एक बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी। ऑफकोर्स हमारे जॉन सीना एक टैग टीम एक्शन में थे तो उनका थोड़ा कम एक्शन दिखाई दे, लेकिन फिर भी उनकी प्रेजेंस इंडियन फैंस के लिए एक बहुत ज़्यादा वैल्यू करती है। एंड अल्टीमेटली तुम जानते हो किसकी जीत होती है, जीत होती है सेथ रॉलिंस एंड हमारे जॉन सीना की। एंड ऑफकोर्स तुम लोग को ये बात भी बता दूं कि इसके बाद जो जॉन सीना है वो हैंड रेज करते हुए नजर आए सेथ रॉलिंस का। एंड कुछ इस तरीके से पूरा अल्टीमेट शो हमें एंड होता हुआ नजर आया। हाँ ये एक ऐसा शो था जो कि मैं कह रहा हूँ एक स्टेपिंग स्टोन बन सकता है in future. John Cena, Seth Rollins, इन सभी की प्रेजेंस यहाँ पर होनी ना एक बहुत बड़ी चीज़ है। इवन तुम लोग को ये भी बता दूं कि हमारे जो जॉन सीना है उसके बाद एक प्रोमो सेगमेंट भी कट करते हैं जहां पर वो फैंस का थैंक्स करते हैं और वो साथ में ये भी कहते हैं कि ये जो मोमेंट है इंडिया के अंदर उन्हें करने में बीस साल लग गए, क्योंकि जिन लोगों को नहीं पता है वो दो हज़ार छह में भी इससे पहले आए थे तो उन्होंने कहा था उन्हें एक मैच के अंदर कम्पीट वगैरह करना है। तो सीना ने इंडियन फैंस का, भारतीय फैंस का थैंक्स किए। तो हम लोग की तरफ से भी यार ऑफकोर्स थैंक यू सीना एक बनता है कॉमेंट सेक्शन के अंदर तुम लोग कर सकते हो। बाय द वे ये कुछ शो था इंडियन सुपरस्टार स्पेक्टैकल। तुम्हें जो पूरा रिजल्ट है वो चैनल के ऊपर मैंने तीन वीडियोस आई गेस डाली हैं, ये तीसरी वीडियो है सुपरस्टार स्पेक्टैकल की। तुम लोग जाके बाकी दो वीडियो चेकआउट कर लो, तुम्हें शो का पता लग जाएगा। हाँ मैं वीडियो क्लिप्स और अरेंज करने का ट्राई करूंगा, लेकिन यही कुछ था आज के शो के लिए। एंड चलो by the way that is it for today video. अगर तुम्हें ये वाली वीडियो पसंद आई है, इस वाली वीडियो को नीचे लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करो एंड बस मिलता हूँ आके तुमसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए जाओ एंजॉय करो, till then bye bye, take care.